भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच एक फरवरी के दिन तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का निर्णायक मुकाबला खेला जाना है, लेकिन इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया के खिलाड़ी खुद को तरोताज़ा रखने के लिए अहमदाबाद के एक थिएटर में पठान मूवी का लुत्फ उठाते दिखाई दिए। आपको बता दें कि शाहरुख खान की मच अवेटेड फिल्म पठान ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी धमाल मचाया है। पठान के बॉक्स ऑफिस की बात करें तो ये फिल्म अब सारे रिकॉर्ड तोड़ रही है। शाहरुख खान की पठान देखने के बाद अब भारतीय क्रिकेटर्स भी मैदान पर जान लगाने के लिए पूरी तरह से तैयार दिखाई दे रही हैं। कुलदीप यादव, शुभमन गिल, राहुल त्रिपाठी, ईशान किशन, शिवम मावी, युजवेंद्र चहल और सूर्यकुमार यादव की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इन तस्वीरों पर फैंस भी लगातार अपनी प्रतिक्रियाएं शेयर कर रहे हैं। ऐसा कई बार देखा गया है कि जब भी टीम इंडिया कोई बड़ा मैच खेलने जा रही हो, उससे पहले खिलाड़ियों ने थिएटर्स में जाकर किसी मूवी का लुत्फ उठाया हो। ऐसा ही कुछ अहमदाबाद में भी पठान मूवी देखकर भारतीय खिलाड़ियों ने किया। आपको बता दें कि सीरीज का डिसाइडर मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है। न्यूजीलैंड के साथ टीम इंडिया ने पहला टी ट्वेंटी गंवाया था, तो वहीं दूसरे टी ट्वेंटी में भी मुश्किल से जीत हासिल की। अब टीम इंडिया के पास प्लेइंग 11 में बदलाव के सिवाय कोई भी चारा नहीं बचा है। प्लेइंग 11 में अगर कोई भी बदलाव नहीं होता है तो शायद टीम इंडिया तीसरे और अंतिम टी ट्वेंटी मुकाबले में भी संघर्ष करती दिखाई दे सकती है। ये हो सकता है कि शुभमन गिल की जगह पर तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में पृथ्वी शॉ को आजमाया जा सकता है। इतना ही नहीं बल्कि टीम के मध्य क्रम में भी पृथ्वी शॉ के ईशान किशन के साथ सलामी जोड़ी के रूप में टीम इंडिया को काफ़ी फायदा मिल सकता है। अब देखना होगा कि इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया के कप्तान हार्दिक पांड्या और मैनेजमेंट क्या फैसला लेता है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।